ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं अभिलाषा शुक्ला। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने निःशुल्क खाद्यान्न उपलब्ध कराने की सुविधा दिसंबर 2023 तक बढ़ा दी है। केंद्र सरकार ने सभी राज्यों से कोविड प्रबंधन के लिए मेडिकल ऑक्सीजन की आपूर्ति सुनिश्चित करने को कहा। स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव ने प्रदेशवासियों से कोविड उपयुक्त व्यवहार का पालन करने की अपील की। देश के सोलह राज्यों से होती हुई हॉकी विश्व कप की ट्रॉफी आज रायपुर पहुंची। मुख्यमंत्री ने किया ट्रॉफी का अनावरण। और प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी कल सुबह ग्यारह बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के श्रोताओं के साथ अपने विचार साझा करेंगे। अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने निःशुल्क खाद्यान्न उपलब्ध कराने की सुविधा दिसंबर 2023 तक बढ़ा दी है। उपभोक्ता कार्य, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री पीयूष गोयल ने बताया कि इस पर दो लाख करोड़ रुपए का अतिरिक्त खर्च आएगा, जिसे केंद्र सरकार वहन करेगी। वहीं मंत्रिमंडल ने वन रैंक वन पेंशन योजना के अंतर्गत पूर्व सैनिकों और परिवार पेंशनभोगियों के लिए पेंशन में सुधार किया है। केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने बताया कि इस पर प्रतिवर्ष आठ हजार चार सौ पचास करोड़ रुपए का खर्च आएगा। संशोधित पेंशन का लाभ एक जुलाई 2019 से लागू होगा। श्री ठाकुर ने बताया कि बकाये का भुगतान चार छमाही किस्तों में किया जाएगा। केंद्र सरकार ने सभी राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों से कोविड के प्रबंधन के लिए मेडिकल ऑक्सीजन की निरंतर आपूर्ति सुनिश्चित करने को कहा है। राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को भेजे गए अपने पत्र में स्वास्थ्य मंत्रालय ने वेंटिलेटर जैसे जीवन रक्षक आवश्यक उपकरणों की उपलब्धता भी सुनिश्चित करने को कहा है। वहीं छत्तीसगढ़ के स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव ने वैश्विक स्तर पर कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए प्रदेशवासियों को कोविड उपयुक्त व्यवहार का पालन करने की अपील की है। उन्होंने कल वरिष्ठ विभागीय अधिकारियों की बैठक ली और कोरोना की जांच, इलाज, इसके बचाव और नियंत्रण के लिए सभी व्यवस्थाओं को दुरुस्त करने को कहा। उन्होंने कोरोना की जांच आरटीपीसीआर टेस्ट के माध्यम से कराए जाने के साथ ही ऑक्सीजन किट, वैक्सीन, दवाइयों आदि की समुचित व्यवस्था रखने के निर्देश दिए। इस बीच प्रदेश में कल एक हजार तीन सौ से अधिक सैंपल्स की जांच की गई, जिसमें रायपुर जिले से दो और दुर्ग जिले से एक पॉजीटिव मामला सामने आया। इन्हें मिलाकर राज्य में कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर सात हो गई है। वहीं प्रदेश में कोरोना टीकाकरण अभियान जारी है। अब तक राज्य में पांच करोड़ तीन लाख बासठ हजार से अधिक टीके लगाए जा चुके हैं। इस बीच अमेरिका से राजधानी रायपुर लौटे दो लोगों के कोविड पॉजीटिव पाए जाने के बाद छत्तीसगढ़ के स्वास्थ्य संचालक भीम सिंह ने कहा है कि लोगों को अभी घबराने की जरूरत नहीं है। जिन दो लोगों की रिपोर्ट पॉजीटिव आई है, उसे जांच के लिए भेजा जा रहा है। उन्होंने लोगों से सतर्कता बरतने की अपील की है।
राज्य के विभिन्न जिलों के नगर पालिक निगम, नगर पालिका परिषद और नगर पंचायतों तथा त्रिस्तरीय पंचायत उपचुनाव के तहत आज नामांकन पत्रों की जांच की गई। छब्बीस दिसंबर तक प्रत्याशी नाम वापस ले सकते हैं। गौरतलब है कि राज्य के बारह जिलों में तीन नगर पालिक निगम, चार नगर पालिका परिषद और नगर पंचायतों में पंद्रह वार्ड पार्षदों के लिए उपचुनाव हो रहा है। इसी तरह एक जिला पंचायत सदस्य, एक सौ नौ सरपंच और पांच सौ अड़सठ पंच पदों के लिए उपचुनाव कराए जा रहे हैं। इस बीच स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव संपन्न कराने के लिए राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा तैंतीस सामान्य प्रेक्षकों को प्रशिक्षण दिया गया। प्रशिक्षण के दौरान राज्य निर्वाचन आयुक्त ठाकुर रामसिंह ने प्रेक्षकों को जरूरी मार्गदर्शन दिया। देश के सोलह राज्यों से होती हुई हॉकी विश्व कप की ट्रॉफी आज छत्तीसगढ़ पहुंची। रायपुर में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने इस ट्रॉफी का अनावरण किया और भारत को विश्व विजेता बनने के लिए शुभकामनाएं दीं। इस दौरान हॉकी के क्षेत्र में विशेष योगदान देने वाले छत्तीसगढ़ के अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी उपस्थित थे। रायपुर के बाद इस ट्रॉफी को भुवनेश्वर के लिए रवाना किया गया। गौरतलब है कि ओडिशा में आगामी तेरह से उनतीस जनवरी तक FIH Odisha men's world cup आयोजित किया जा रहा है। इस प्रतियोगिता के मुकाबले भुवनेश्वर और राउरकेला में होंगे। बीजापुर जिले के भैरमगढ़ विकासखंड में दो स्कूली छात्राओं की इंद्रावती नदी में डूबने से मौत हो गई है। ये छात्राएं शीतकालीन छुट्टी में आज पिकनिक मनाने के लिए अपनी सहेलियों के साथ पाताकुटरू के पास गई हुई थीं। इंद्रावती नदी में नहाने के दौरान वे तेज बहाव में डूब गईं। एसडीएम उत्तर सिंह ने बताया कि सूचना मिलते ही गोताखोरों की टीम मौके पर पहुंची और छात्राओं के शव बाहर निकाले गए। कवर्धा से पिछले इकतालीस दिनों से लापता पत्रकार और आरआईटी कार्यकर्ता विवेक चौबे की हत्या के मामले का खुलासा करते हुए पुलिस ने मुख्य आरोपी बोक्करखार के सरपंच अमित यादव सहित चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस अधीक्षक डॉक्टर लाल उमेद सिंह ने बताया कि सभी आरोपियों को जेल भेज दिया गया है। आरोपियों ने पत्रकार की हत्या कर उसके शव को जंगल में जला दिया था और मोटरसाइकिल के भी टुकड़े कर उसे जमीन में दबा दिया था। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle CG AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल सुबह ग्यारह बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के श्रोताओं के साथ अपने विचार साझा करेंगे। ये इस कार्यक्रम की छियानवीं और इस वर्ष की अंतिम कड़ी होगी। कार्यक्रम का आकाशवाणी, दूरदर्शन, आकाशवाणी समाचार की वेबसाइट और news on AIR mobile app के समूचे नेटवर्क पर प्रसारण किया जाएगा। आकाशवाणी समाचार, दूरदर्शन समाचार, प्रधानमंत्री कार्यालय तथा सूचना और प्रसारण मंत्रालय के यू ट्यूब चैनल्स पर भी इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण होगा। आकाशवाणी से हिन्दी प्रसारण के बाद ये कार्यक्रम क्षेत्रीय भाषाओं में प्रसारित किया जाएगा। इस बीच प्रधानमंत्री ने पिछले महीने के मन की बात कार्यक्रम पर आधारित एक बुकलेट साझा की है। इसमें भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता, अंतरिक्ष में निरंतर प्रगति और वाद्य यंत्रों के निर्यात में वृद्धि जैसे विषय शामिल हैं। राज्यपाल अनुसुईया उइके आज बीआईटी दुर्ग के वर्ष उन्नीस सौ संतानवे बैच के छात्र छात्राओं के रजत जयंती समारोह में शामिल हुईं। इस मौके पर राज्यपाल ने विद्यार्थियों से कहा कि जॉब और पैकेज महत्वपूर्ण है, लेकिन उससे भी बड़ी चीज है संस्कार। जिन लोगों से आपने शिक्षा ली है, उन्हें हमेशा याद रखें और उनके प्रति कृतज्ञ रहें। छत्तीसगढ़ रीजनल साइंस सेंटर द्वारा बच्चों के लिए रायपुर में एयरो मॉडलिंग कार्यशाला का आयोजन किया गया। इसमें बच्चों ने एयरोप्लेन के विज्ञान को समझा और मॉडल बनाकर इसका स्वयं अनुभव किया। इस कार्यशाला में स्वामी आत्मानंद शासकीय उत्कृष्ट अंग्रेजी माध्यम विद्यालय माना कैम्प के विद्यार्थी शामिल हुए। इस कार्यशाला का उद्देश्य नवीन खोजों और प्रायोगिक क्रियाकलापों को स्वयं करके सीखने की प्रक्रिया को विकसित करना है। भारतीय डाक विभाग द्वारा आगामी 26 से 31 दिसंबर तक दुर्ग के मुख्य डाकघर और भिलाई वन के उप डाकघर में आधार शिविर लगाया जाएगा। इस शिविर में सुबह आठ बजे से रात आठ बजे तक नए आधार पंजीयन के अलावा बच्चों का बायोमेट्रिक मुफ्त में किया जाएगा। आधार संबंधित अन्य किसी भी प्रकार के सुधार के लिए पचास से सौ रूपये शुल्क लिया जाएगा। प्रादेशिक समाचार एकांश आकाशवाणी रायपुर द्वारा प्रस्तुत कार्यक्रम जिले की चिट्ठी का प्रसारण कल शाम छह बजकर पांच मिनट से छह बजकर दस मिनट तक किया जाएगा। इस कार्यक्रम को छत्तीसगढ़ स्थित आकाशवाणी के सभी केन्द्र रिले करेंगे। इस बार के अंक में बालोद जिले की गतिविधियों के बारे में जानकारी दी जाएगी। रायपुर स्थित अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स में पहला किडनी प्रत्यारोपण कल किया गया। कबीरधाम के रहने वाले एक युवक को उसकी मां की किडनी प्रत्यारोपित की गई। रोगी की हालत स्थिर है और उसे चिकित्सकों की निगरानी में रखा गया है। मरीज का आयुष्मान भारत योजना के तहत निःशुल्क उपचार किया गया। एम्स के निदेशक professor doctor Nitin M Nagarkar ने इस जटिल ऑपरेशन की सफलता के लिए पूरी टीम को बधाई दी है। अब कुछ अन्य खबरें संक्षिप्त में।
केंद्र सरकार ने लोगों को प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत स्वास्थ्य अधसंरचना मिशन का प्रतीक चिन्ह तैयार करने में सहभागिता के लिए आमंत्रित किया है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार विजेता को एक लाख रूपये का नकद पुरस्कार दिया जाएगा। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी भारत रत्न पंडित मदन मोहन मालवीय और पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती की पूर्व संध्या पर राज्यपाल अनुसुईया उइके और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने उन्हें नमन किया है। राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने प्रभु यीशु के जन्मदिन क्रिसमस के अवसर पर प्रदेशवासियों को बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय तथा नेहरू युवा केन्द्र रायपुर द्वारा समाज सेवा के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने वाले युवाओं से जिला युवा मंडल पुरस्कार के लिए अट्ठाईस दिसंबर तक आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। सुकमा जिले के चिंतलनार साप्ताहिक बाजार के पास सुरक्षा बलों ने माओवादियों के द्वारा लगाई गई दो आईईडी बरामद की है। जवानों ने दोनों आईईडी को ब्लास्ट कर नष्ट कर दिया है। कोंडागांव में सुशासन सप्ताह के तहत प्रशासन गांव की ओर कार्यशाला आयोजन की गई। कार्यशाला में जन शिकायतों के निवारण, सेवा प्रदाय संबंधी आवेदन पत्रों का निराकरण करने के साथ ही सार्वजनिक सेवाओं को बेहतर ढंग से सुलभ कराए जाने पर जोर दिया गया। राजनांदगांव पुलिस ने एक करोड़ रूपये लोन दिलाने के नाम पर चवालीस लाख रूपये से अधिक की ठगी करने वाले तीन आरोपियों को दिल्ली से गिरफ्तार किया है। इनके पास से आठ लाख रूपये नकद और चवालीस लाख रूपये की संपत्ति जब्त की गई है। और मोबाइल फोन के जरिए वाहन बिक्री करने का झांसा देकर करीब साढ़े छह लाख रूपये की ठगी करने के मामले में राजनांदगांव पुलिस ने एक आरोपी को लखनऊ से गिरफ्तार किया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने निःशुल्क खाद्यान्न उपलब्ध कराने की सुविधा दिसंबर 2023 तक बढ़ा दी है। केंद्र सरकार ने सभी राज्यों से कोविड प्रबंधन के लिए मेडिकल ऑक्सीजन की आपूर्ति सुनिश्चित करने को कहा। स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव ने प्रदेशवासियों से कोविड उपयुक्त व्यवहार का पालन करने की अपील की। देश के सोलह राज्यों से होती हुई हॉकी विश्व कप की ट्रॉफी आज रायपुर पहुंची। मुख्यमंत्री ने किया ट्रॉफी का अनावरण। और प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी कल सुबह ग्यारह बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के श्रोताओं के साथ अपने विचार साझा करेंगे। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।